सबको जय मसीह की। आज का संदेश जवानों के लिए। युवावस्था में पवित्र जीवन कैसे जिएं?
कैसे जवान अपने युवावस्था का उपयोग परमेश्वर के लिए कर सकते हैं?
युवावस्था में परमेश्वर को कैसे प्रसन्न करें? आज हम तीन बातों को देखेंगे। पहला, अपने सृजनहार को स्मरण रखें। सभोपदेशक अध्याय बारह का एक, अपनी जवानी के दिनों में अपने सृजनहार को स्मरण रख, इससे पहले कि विपत्ति के दिन और बेवश आए,
जिनमें तू कहे कि मेरा मन इनमें नहीं लगता।
युवावस्था में जवानों को अपने सृष्टिकर्ता, उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह को स्मरण करना चाहिए और उसकी आराधना, स्तुति और प्रशंसा करना चाहिए। और युवावस्था में आत्मिक रूप से बढ़ना चाहिए और परमेश्वर के वचन के अनुसार जीवन जीने का प्रयास करना चाहिए। दूसरा पॉइंट, वचन के अनुसार जीना। भजन संहिता 119 का 9 और 11। जवान अपनी चाल को किस उपाय से शुद्ध रखे? तेरे वचन के अनुसार सावधान रहने से। मैंने तेरे वचन को अपने हृदय में रख छोड़ा है कि तेरे विरुद्ध पाप ना करूं। परमेश्वर का वचन हमारा मार्गदर्शक होना चाहिए। जवानों को अपने जीवन में सभी निर्णय को बाइबल के सिद्धांत के अनुसार लेना चाहिए। परमेश्वर के वचन के अनुसार जीने से जवान अपनी चाल को शुद्ध कर सकता है। तीसरा पॉइंट, जवान की अभिलाषाओं से भागने से। दूसरा तीमुथियुस अध्याय दो का बाईस, जवान की अभिलाषाओं से भाग और शुद्ध मन से प्रभु का नाम लेते हैं, उनके साथ धर्म और विश्वास और प्रेम और मेल मिलाप का पीछा कर।
युवावस्था में जवानी की अभिलाषाओं से भागने से एक जवान अपने जीवन को पवित्र रख सकता है, अपने जीवन को शुद्ध रख सकता है।
जवानी की अभिलाषाओं से भागता है तो परमेश्वर के सामने शुद्ध और पवित्र ठहरता है। और जो विश्वास और प्रेम से चलते हैं उनके साथ हमें मेल मिलाप करना चाहिए। अगर हम ऐसा करेंगे तो हम जवानी के समय में अपने आप को पवित्र और शुद्ध रख सकते हैं। आज के इस वचन के द्वारा परमेश्वर हम सभी को आशीष दे।